Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं एक वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो श्वसन तंत्र से रिलेटेड है, इसमें बार बार कंफ्यूजन होता है, vital capacity and total lung capacity क्या है, इसके बारे में सभी डाउट आज क्लियर करूंगी। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। एंड दोस्तों, श्वसन तंत्र क्या है, आंतरिक श्वसन क्या है, बाह्य श्वसन क्या है, कोशिकीय श्वसन क्या है, एरोबिक एनएरोबिक श्वसन क्या है, इसके बारे में डिटेल में बता चुकी हूँ। सभी वीडियोज को देखने के लिए आप चैनल के प्लेलिस्ट एनाटॉमी एंड physiology में जाकर के देख सकते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप Physical education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT का प्रिपरेशन किसी भी स्टेट के कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपना प्रिपरेशन बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से अधिक प्रीवियस ईयर एमसीक्यू क्वेश्चंस के वीडियो बनाए जा चुके हैं, उसका आप प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं Vital capacity क्या है एंड total lungs capacity क्या है। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों Vital capacity क्या है। जैसे कि दोस्तों Vital capacity ये फेफड़ों की वह क्षमता होती है जो एक बार पूर्ण रूप से अंतः श्वसन यानी इंस्पायरेशन करके पूरी बल के साथ जो हवा बाह्य श्वसन यानी एक्सपायरेशन के द्वारा बाहर निकाली जाती है उसकी मात्रा को Vital capacity कहते हैं। यानी कि दोस्तों अधिकतम अंतः श्वसन के बाद हवा की सबसे बड़ी मात्रा जो श्वास द्वारा छोड़ी जा सकती है। कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि आप पूरी क्षमता से जितना वायु को ग्रहण कर रहे हैं और जितना वायु को बाहर निकाल रहे हैं उसकी मात्रा को ही Vital capacity कहते हैं। Vital capacity बराबर क्या होता है? Tidal volume, complementary air plus supplementary air. तो दोस्तों इन तीनों को मिलाकर के बनता है Vital capacity. तो Vital capacity निकालने का सूत्र यही है कि tidal volume plus complementary air plus supplementary air. तो tidal volume and complementary air and supplementary air ये होता क्या है इसके बारे में जानते हैं। इन तीनों को मिलाकर के बनता है Vital capacity. Tidal volume क्या होता है? जैसे कि दोस्तों, जैसे कि हम सामान्य अवस्था में जितना श्वास अंदर लेते हैं और जितना श्वास बाहर लेते हैं वही tidal value होता है। यानी कि सामान्य अवस्था में जितना हम श्वास को अंदर लेते हैं यानी इंस्पायरेशन करते हैं और जितना श्वास को बाहर निकालते हैं यानी एक्सपायरेशन करते हैं वही होता है tidal volume. एंड दोस्तों tidal volume सामान्य अवस्था में आराम की स्थिति में 500 एम एल होता है। कितना होता है? सामान्य अवस्था में 500 एम एल होता है। और जब अभ्यास करने लगते हैं यानी कि अभ्यास के दौरान 3000 एम एल हो जाता है। ठीक है। एंड जब प्रशिक्षित हो जाते हैं तो प्रशिक्षित खिलाड़ियों में 600 से 700 एम एल होता है।
एंड नेक्स्ट है कॉम्प्लीमेंट्री एयर। इसमें क्या होता है दोस्तों कि सामान्य श्वास के बाद यदि वायु और जोर से श्वास लेकर फेफड़ों में ली जाए, यानी कि इसमें जोर से सामान्य श्वास लेने के बाद जोर से वायु को अंदर आप ग्रहण कर रहे हैं, तो यानी इंस्पायरेशन कर रहे हैं जोर से पूरा एफर्ट लगा करके, तो वो कॉम्प्लीमेंट्री एयर हुआ। कॉम्प्लीमेंट्री एयर जो है सामान्य अवस्था में तीन हजार एम एल होता है। एंड नेक्स्ट है सप्लीमेंट्री एयर, परिशिष्ट वायु। यह क्या होता है कि गहरे श्वास द्वारा वायु को बाहर निकालना यानी कि एक्सपायरेशन करना होता है। यह होता है आपका ग्यारह सौ एम एल, ठीक है। जैसे कि दोस्तों tidal volume air, supplementary air, ये तीनों मिलाकर के Vital capacity बनता है। जैसे कि tidal volume क्या हुआ, तीनों में डिफरेंस समझ लीजिए कि आप सामान्य अवस्था में श्वास को ग्रहण कर रहे हैं यानी कि इंस्पायरेशन कर रहे हैं और श्वास को बाहर निकाल रहे हैं, एक्सपायरेशन कर रहे हैं, ये हुआ tidal volume. और जोर से श्वास को बाहर अंदर ले रहे हैं पूरा एफर्ट लगा के करके, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री एयर हो गया। और जोर से श्वास को बाहर निकाल रहे हैं पूरा एफर्ट लगा के, ये सप्लीमेंट्री एयर हो गया। इन तीनों का योग ही होता है Vital capacity. तो Vital capacity बराबर क्या हुआ, tidal volume plus complementary air plus supplementary air. तो दोस्तों इसके बाद भी एक होता है रेसिड्यूल एयर। रेसिड्यूल एयर जो होता है अवशिष्ट वायु, जैसे कि आप पूरे जोर से श्वास को बाहर निकालने निकाल लिए, उसके बाद भी हमारे फेफड़े में कुछ हवा बची रह जाती है, ठीक है। पूरे बल के साथ एक्सपायरेशन यानी वायु श्वसन के दौरान जो हम श्वास को गहरे पूरे जोर से बाहर निकालते हैं, उसके पश्चात भी हमारे फेफड़ों में कुछ वायु बची रह जाती है, उसी को अवशिष्ट वायु या रेसिड्यूल एयर बोला जाता है। इसकी मात्रा एक दशमलव दो लीटर होता है यानी कि बारह सौ एम एल। तो अब हम निकालेंगे दोस्तों सबसे पहले Vital capacity, फिर total lungs capacity. जैसे कि दोस्तों Vital capacity बराबर क्या होता है, tidal volume plus complementary air plus supplementary air. तो tidal volume कितना है पाँच सौ एम एल, कॉम्प्लीमेंट्री एयर कितना है तीन हजार M L, and supplementary air कितना है ग्यारह सौ एम एल। इन तीनों को जोड़ने पर क्या आता है छियालीस सौ एम एल, यानी चार दशमलव छह लीटर जो आपका होता है Vital capacity, चार दशमलव छह लीटर Vital capacity होता है, ठीक है। वैसे तो दोस्तों एग्जैक्ट चार दशमलव छह लीटर होता है, ऐसे घुमा फिरा के पूछेगा कि सामान्य व्यक्ति में चार से पांच लीटर और एक खिलाड़ी में पांच से छह लीटर, ऐसे भी होता है, ठीक है। तो Vital capacity कितना आया छियालीस सौ एम एल यानी चार दशमलव छह लीटर। अब निकालते हैं total lungs capacity. Total lungs capacity क्या होता है कि फेफड़ों की कुल क्षमता यानी कि वायु की वह कुल मात्रा जो फेफड़ों में समा सकती है वही टोटल लंग कैपेसिटी हो गया। इसको निकालने के लिए क्या होता है कि vital capacity plus residual air, यानी इसके अंदर सभी आ जाते हैं, tidal volume, complementary air, supplementary air और रेसिडुअल एयर। तो इसके निकालने का सूत्र है vital capacity plus residual air, ठीक है, residual volume. जैसे कि दोस्तों Vital capacity कितना आया था, चार दशमलव छह लीटर यानी कि छियालीस सौ एम एल आया था। एंड रेसिडुअल एयर कितना है, बारह सौ एम एल। तो छियालीस सौ प्लस बारह सौ जोड़ेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, अंठावन सौ एम एल यानी कि पाँच दशमलव आठ लीटर, पाँच दशमलव आठ लीटर आपका आया total lungs capacity, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछ सकता है कि कुछ फेफड़ों की कुल वायु क्षमता कितनी होती है, यानी कि फेफड़ों की टोटल लंग कैपेसिटी क्या है, तो क्या है पाँच दशमलव आठ लीटर। और सूत्र भी पूछ सकता है कि टोटल लंग कैपेसिटी बराबर क्या होता है, vital capacity plus residual volume, ठीक है। अब बात करते हैं बर्थ रेट यानी श्वास दर की। बर्थ रेट कहते किसे हैं, यानी एक मिनट में ली गई सांसों की संख्या को ही बर्थ रेट बोला जाता है, श्वास दर। जैसे कि दोस्तों सामान्य व्यक्ति यानी में आराम की स्थिति में श्वास दर कितना होता है, बर्थ रेट सोलह से बीस बार होता है प्रति मिनट, ठीक है, सोलह से बीस श्वसन प्रति मिनट होता है। एंड जब अभ्यास करते हैं तो अभ्यास के दौरान हो जाता है पचास से साठ प्रति मिनट। एंड जब खिलाड़ी अभ्यस्त हो, हो जाता है, प्रशिक्षित खिलाड़ी में आठ से दस बार प्रति मिनट होता है। एंड दोस्तों एक बार श्वास लेने में कितना समय लगता है, तो पाँच सेकंड का लगता है। तो दोस्तों ये हमने जाना Vital capacity क्या है एंड total lungs capacity क्या है, बर्थ रेट क्या है। I hope कि दोस्तों सभी पॉइंट आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।